हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है Jyoti fashion point में। आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं बाजू का design, गोटा पट्टी का यूज़ करेंगे और सिंपल सा बाजू का design बनाएंगे। लास्ट तक बने रहिए, कहीं भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। वाइट कलर के फैब्रिक हमने कट किया हुआ जिसकी लंबाई चौड़ाई सेम है, ऐसे करके हमने पट्टियाँ कट करी हुई हैं और गोटा पट्टी लेस और गोटा पट्टी का यूज करके हम design बनाएंगे। और देखिए इस टाइप से हमने दो इंच की हमने चौड़ाई ली है, सभी की सेम है। देखिए अभी हम बाजू को मेजर करेंगे। बाजू की लंबाई मैंने दस इंच ली है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। चौड़ाई जो भी आपकी मोहरी है उसका आपने डबल लेना है। पाँच इंच की मोहरी है तो आपने बाजू की चौड़ाई नीचे से दस इंच लेनी है। अगर आप सिंपल रखना चाहते हैं तो सिंपल पे भी बना सकते हैं। मैंने हल्की सी चुन्नट डाली है नीचे की साइड में, इसीलिए मैंने डबल लिया है। आप अगर सिंपल बनाना चाहें तो सिंपल भी बना सकते हैं। अभी हमने जो वाइट कलर का फैब्रिक हमने कट किया हुआ था वो हमने ले लिया है और गोटा पट्टी हमने ले ली है। और देखिए ऐसे हाफ इंच के डिस्टेंस पे हम ऐसे करके गोटा पट्टी लगा देंगे। सभी गोटा पट्टी के लगाने का तरीका बिल्कुल सेम है। देखिए सभी की चौड़ाई हमने सेम रखनी है, हाफ इंच हाफ इंच सभी को एक जैसी चौड़ाई में हम लगाएंगे। देखिए ऐसे लगाएंगे, कट कर देंगे, सेम तरीके से लगाएंगे। देखिए इस टाइप से हम वन बाई वन करके पूरी जो हमारी वाइट कलर का फैब्रिक है उस पर हम गोटा पट्टी को लगा लेंगे। कुछ लाइंस आपको लगा के दिखा रहे हैं। अब ये देखिए पूरा आपने ऐसे ही फिल कर देना है। और इसके बाद हम गोटा पट्टी लेस लगाएंगे जो मार्केट में बड़ी ही आसानी से मिल जाती है। आप ड्रेस के साइड में या कहीं भी इसे यूज करते हैं तो आपकी जो कुर्ती है वो बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश हो जाती है, आजकल फैशन में भी है। तो हाफ इंच का हमने डिस्टेंस रखा है दोनों साइडों में सेम। हाफ इंच का फैब्रिक रखते हुए हम मशीन लगा लेंगे गोटा पट्टी लेस पे, जो कि लग के हमारी देखिए रेडी हो गई है। जो एक्स्ट्रा हमारी गोटा पट्टी है उसे हम कट कर देंगे। अभी देखिए पट्टी हमारी रेडी हो गई है, हमने गोटा पट्टी लेस और गोटा लगा के रेडी कर दिया है। अभी दूसरे वाली स्ट्रैप लेंगे और ऐसे उल्टा करके रखेंगे, जो जिस पे हमने गोटा पट्टी लगाई है प्लेन वाले कपड़े पे हमने उल्टा करके रख दिया है। जहाँ पे हमने गोटा पट्टी की मशीन लगाई थी हाफ इंच के डिस्टेंस पे, सेम उसी मशीन के ऊपर से आपने मशीन लगानी है। देखिए ऐसे करके हम अभी सीधा करके देखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग आती है। जो मशीन आपने पहले लगाई थी गोटा पट्टी लेस लगाते टाइम उसी मशीन के ऊपर से मशीन चलानी है। अभी देखिए हम एक सिंगल मशीन लगा लेंगे ताकि और ज़्यादा हमारे बाजू में फिनिशिंग आए।
ये देखिए, एक साइड से हमने मशीन लगाई है, दूसरी साइड से अभी मशीन नहीं लगाएँगे। देखिए, एक साइड से मशीन लग के हमारी रेडी हो गई है और दूसरी साइड हमारी खुली है, तो अभी खुला रखना है। अभी देखिए बाजू लेंगे और बाजू पे मैंने देखिए चार इंच पे निशान लगाया हुआ है, तो चार इंच तक हम सीधा मशीन लेके आएँगे और उसके बाद हम देखिए ऐसे करके हाथ से छोटी छोटी चुन्नट डाल देंगे। चार इंच तक हमने कोई चुन्नट नहीं डाली है। चार इंच के बाद स्लीव्स में हमने चुन्नट डाली है। बाजू के दोनों साइडों में चार चार इंच का निशान लगा हुआ है, हमें वहीं तक चुन्नट डालनी है, छोटी छोटी, लास्ट तक नहीं डालनी है। ये देखिए, ऐसे हाथ की सहायता से ही हम बिल्कुल छोटी छोटी चुन्नट डालेंगे। ऐसे मेजर करके देख लेंगे, दोनों निशान हमारे बराबर आ रहे हैं। ये देखिए, चार इंच तक हमने डाली है। अगर आपकी उन्नीस बीस हो भी जाती है तो आप बाद में भी डाल सकते हैं। ये देखिए, ऐसे करके छोटी छोटी चुन्नट हमारी डल गई है। अभी हम जो हमने पट्टी तैयार करी हुई है गोटा पट्टी, उसी को लेंगे और जो प्लेन वाली साइड है उसकी साइड से हम हाफ इंच का डिस्टेंस रखते हुए फैब्रिक पे मशीन लगा लेंगे। बाजू की ऊपर वाली साइड सीधी साइड है और नीचे वाली साइड हमारी बाजू की उल्टी साइड है, तो उल्टी साइड से हम अटैच कर रहे हैं और सीधी साइड हम फोल्ड करेंगे। और देखिए ऐसे करके हमने मशीन लगा दी है। अभी हमें क्या करना है, ऐसे देखिए पट्टी को ऐसे करना है, जो गोटा पट्टी हमने लगाई हुई है फैब्रिक को हम अंदर की साइड कर देंगे और ऐसे करके अंदर की साइड हम फैब्रिक को करेंगे और जो गोटा पट्टी लेस है वो हमारी सिर्फ बाहर दिखाई देगी, जो सभी फैब्रिक है वो अंदर चला जाएगा और इससे फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। और अभी हम मशीन लगा देंगे, फैब्रिक को अंदर की साइड करेंगे और फिनिशिंग के साथ मशीन लगाएँगे। ये वाला डिज़ाइन आप कुर्ती के घेर में भी बना सकते हैं। आप सिंपल, मैंने हल्की हल्की चुन्नट डाली है, आप जिसमें हम चुन्नट नहीं डा-, नहीं डालते हैं, सिंपल बाजू रखते हैं, उसमें भी आप ये वाला डिज़ाइन बना सकते हैं, बहुत ही प्यारा लगता है। नेक में, जी हाँ, नेक में भी ये डिज़ाइन आप यूज कर सकते हैं, ऐसे पट्टी टाइप में जैसे बीचों बीच हम लगाते हैं, तो सेम तरीके से बना के आप कहीं भी यूज कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर लगता है बनने के बाद, एकदम रेडीमेड स्टाइल कुर्ती हमारी लगती है। देखिए फैब्रिक को अंदर करके हमने अपनी जो पट्टी है उस पर मशीन लगा ली है और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। बाजू हमारी रेडी हो गई है, बहुत ही प्यारी लग रही है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए। Thank you for watching my video.